तो Samsung A52s 5G में Android 13 based one UI 5.0 का जो स्टेबल अपडेट है वो कब तक आएगा? क्योंकि रिसेंटली काफ़ी सारे सैमसंग के डिवाइसेस में Android 13 based one UI 5.0 का स्टेबल अपडेट रोल आउट कर दिया है। तो आज के इस वीडियो के अंदर बात करेंगे A52s 5G के Android 13 based one UI 5.0 update के बारे में। और गुड न्यूज़ है A52s 5G users के लिए, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 90 लाइक, 90 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, Samsung A52s 5G में जो प्रोसेसर यूज हुआ है वो है स्नैपड्रैगन का सेवन सेवन एट जी प्रोसेसर। यही सेम प्रोसेसर M fifty two five G में और ए सेवेंटी थ्री फाइव जी में यूज हुआ है। और दोनों ही डिवाइसेस को सैमसंग ने official Android 13 based one UI 5.0 का अपडेट दे दिया है। इंडिया में सैमसंग ने 15 नवंबर को official Android 13 based one UI 5.0 का अपडेट दे दिया है इन दोनों ही डिवाइसेस के लिए। और Samsung A52s 5G में भी जो प्रोसेसर यूज हुआ है वो है स्नैपड्रैगन का सेवन सेवन एट जी। और यहाँ पर और टेस्टिंग भी लगातार चल रही है। यहाँ पर 15 नवंबर को ही एक फर्मवेयर को टेस्ट किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लेटेस्ट टेस्ट बिल्ड नंबर और यहाँ पर एंड्रॉयड वर्जन 13 बता रहा है। तो android 13 की टेस्टिंग चल रही है और अब ऑलमोस्ट जो टेस्टिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है और सैमसंग अब कभी भी अपडेट रोल आउट कर सकता है। हो सकता है कि सैमसंग 10 दिनों के अंदर ही official Android 13 based one UI 5.0 का अपडेट रोल आउट कर दे। इसके अलावा ए फिफ्टी थ्री को भी अपडेट मिल चुका है। तो देखते हैं सैमसंग फ्यूचर में क्या करता है। और भी अगर कोई न्यूज़ आती है या फिर अपडेट आता है तो आपको मेरे चैनल पे इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।